चिड़िया के घर की छत टूट गई थी, इसलिए आज चिड़िया बहुत परेशान थी। मैं अभी जंगल से सूखी लकड़ियाँ लाती हूँ और अपने घर की छत की मरम्मत का काम शुरू करती हूँ। ऐसे सोचकर चिड़िया अपने घर से निकलती है। थोड़ी दूर चिड़िया को एक लकड़हारा इंसान नजर आता है। चिड़िया उस इंसान के पास जाती है। लकड़हारे इंसान, क्या तुम सूखी लकड़ियाँ ढूंढ रहे हो?
हाँ हाँ चिड़िया, क्या तुम मुझे बता सकती हो कि मुझे इस जंगल में सूखा पेड़ कहाँ से मिलेगा?
अगर मैं आपको बताऊं तो क्या आप मेरे घर की छत की मरम्मत कर दोगे?
काम तो मुश्किल है, मगर छोटी चिड़िया से झूठ बोल देता हूँ।
वो इंसान अपने मन में ऐसे सोचता है।
हाँ हाँ चिड़िया, क्यों नहीं, मैं करूँगा। अगर तुम मुझे सूखा पेड़ ढूंढ कर दो तो मैं तेरे घर की छत ठीक कर दूंगा।
तो फिर आप मेरे पीछे पीछे आ जाएं। चिड़िया इंसान लकड़हारे को घने जंगल में ले जाती है, जहां एक शीशम का पेड़ पूरी तरह सूख चुका था। ये रहा सूखा पेड़, लकड़हारे इंसान, तुम इसे काट सकते हो। लकड़हारा वो पेड़ काट लेता है और उसे अपनी बैलगाड़ी पर लादकर अपने घर ले जाता है। चिड़िया भी उस लकड़हारे इंसान के पीछे पीछे जाती है। लकड़हारा सूखे पेड़ को आरे से चीर लेता है। लकड़हारे इंसान, अब आपका काम पूरा हुआ, चलो अब मेरे घर की छत ठीक कर दो।
<laughs> वो तो मैंने झूठ बोला था, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं एक छोटी चिड़िया के घर की छत ठीक करने जाऊं।
धोखा, तुमने मुझे धोखा दिया, तुमने झूठ बोला। राजा जी कहते हैं कि झूठ बोलना पाप है। मैं बताऊंगी, मैं राजा जी को बताऊंगी।
<laughs> राजा जी भी फारग ही बैठे हैं चिड़िया तेरी बात सुनने के लिए। चल भाग यहाँ से।
रोती हुई चिड़िया राजा जी के महल की तरफ उड़ जाती है, मगर वो जैसे ही राजा जी के महल में जाने लगती है तो सिपाही चिड़िया को रोक लेता है।
जान से जाओ की चिड़िया, बिना पूछे बिना बताए कोई राजा जी के पास नहीं जा सकता।
आप राजा जी को मेरा संदेश दें। राजा जी को बताइए कि जंगल से आई छोटी चिड़िया आपसे मिलना चाहती है।
राजा जी हम इंसानों के राजा हैं, तुम पक्षियों के लिए हमारे राजा जी के पास कोई टाइम नहीं है।
ये सुनकर चिड़िया निराश हो जाती है। वो रोती हुई वापस जाने ही लगती है कि राजा की रानी चिड़िया को आवाज देती है। चिड़िया मेरे पास आओ, मुझे बताओ क्या बात है। चिड़िया खुशी खुशी रानी के पास जाती है। रानी, रानी जी, उस लकड़हारे ने मुझसे वादा किया, मैंने उसे सूखा हुआ पेड़ दिखाया और अब वो मेरे घर की छत ठीक नहीं कर रहा। चिड़िया, तुम जंगल से आई हो तो क्या हुआ, न्याय सबके लिए होगा, कोई पक्षी हो या पशु या कोई इंसान, न्याय सबके लिए होगा। रानी अपने सिपाही से कहती है।
सिपाही, जल्दी जाओ चिड़िया के साथ और उस लकड़हारे से कहो कि अगर चिड़िया से वादा किया था तो तुरंत चिड़िया का घर ठीक करे, वरना उसे सजा मिलेगी, झूठ बोलने की सजा मिलेगी उसे। सिपाही चिड़िया के साथ जाता है। लकड़हारा अपने ध्यान काम कर रहा था। चिड़िया को सिपाही के साथ आते देखकर लकड़हारा समझ आता है कि अब उसे जाना ही पड़ेगा और वो सिपाही से पहले ही बोलता है,
चिड़िया चिड़िया, मैं कब से तुम्हें ढूंढ रहा हूँ, लकड़ी तैयार है, चलो मैं आपके घर की छत ठीक कर दूँ।
ये हुई ना बात, झूठ बोलना बुरी बात है। फिर चिड़िया लकड़हारे को साथ लेकर जाती है और लकड़हारा चिड़िया के घर की छत ठीक करता है। तोता उस जंगल का राजा था। वो बहुत नेक और ईमानदार राजा था। वो अपने राज्य में सभी पक्षियों के साथ न्याय करता। तोता अब बहुत बीमार रहने लग गया था और वो सोच रहा था कि अपने जीते जी किसी दूसरे पक्षी को जंगल का राजा बना दे। ऐसा सोचते हुए एक दिन तोता राजा अपने सलाहकार कबूतर को बुलाता है और उससे कहता है,
कबूतर, मैं अब बहुत बीमार हूँ, मेरा कुछ पता नहीं कि मैं कब मर जाऊँ। मैं चाहता हूँ कि जीते जीते अपने राज्य का नया राजा बना दूँ, ताकि मेरे मरने के बाद कोई बुरा पक्षी इस जंगल का राजा न बन जाए।
ये आपने ठीक सोचा तोते राजा जी, परंतु आप किसे राजा बनाना चाहते हैं?
यही तो मैं सोच रहा हूँ कि ईमानदार और नेक पक्षी को कैसे तलाश करूँ।
राजा जी, मेरे पास एक उपाय है, अगर आपकी इजाजत हो तो बताऊं?
बताओ बताओ कबूतर, मैंने इसीलिए तो तुम्हें बुलाया है।
राजा जी, मैं आज ही पूरे जंगल में ऐलान करवा देता हूँ कि जो जो पक्षी आपके बाद राजा बनना चाहता है वो आपके पास आकर अपना नाम लिखवा दे, और फिर बाद में हम उन पक्षियों की परीक्षण लेंगे और जो पक्षी हमारी परीक्षण में पूरा उतरेगा उसे आप राजा बना देना।
ये तो बहुत अच्छा उपाय है कबूतर, आप आज ही जाओ और पूरे जंगल में ऐलान करवा दो।
सुनो सुनो सुनो, जंगल के रहने वालों सब सुनो, तोते राजा जी ऐलान करवा रहे हैं कि वो जंगल का नया राजा बनाना चाहते हैं। जो जो पक्षी राजा बनना चाहता है तोते राजा के पास जाए और अपना नाम लिखवा दे। सुनो सुनो सुनो।
ऐसे कबूतर पूरे जंगल में ऐलान कर देता है।
हमारे राजा जी बहुत अच्छे थे, वो बहुत ईमानदारी और न्याय से काम लेते थे। और अब अगर उनके मर जाने के बाद कोई बुरा पक्षी राजा बन गया तो बहुत बुरा होगा। चिड़िया बहन, आप भी जाएं तोते राजा के पास और अपना नाम भी लिखवा दें। परंतु बुलबुल बहन, मैं ये कैसे कर सकूंगी? मुझे पूरा विश्वास है चिड़िया बहन, आपसे अच्छा और कोई पक्षी नहीं है इस जंगल में। तोते राजा के बाद आप जाएं, अपने लिए नहीं तो बाकी सब पक्षियों के लिए ही सही। फिर चिड़िया बुलबुल की बात मान लेती है और तोते राजा के पास चली जाती है। कालू जी, सुना है कबूतर क्या ऐलान कर रहा था?
यही तो मैं सोच रहा हूँ कि अगर मैं राजा बन जाऊं तो कितना मजा आएगा।
और मैं रानी बन जाऊंगी और मैं हर रोज नए नए गहने लूंगी, कोई रोकने वाला नहीं होगा मुझे।
पहले मुझे राजा तो बन लेने दो, फिर ही तुम रानी बनोगी। चलो अब तोते राजा के पास जाते हैं।
फिर गोरी कौवी और कालू कौवा तोते राजा के पास चले जाते हैं। चिड़िया भी तोते राजा को अपना नाम लिखवा देती है।
राजा जी, मेरा नाम भी लिख लें।
बताओ बताओ कौवे, क्या नाम है तुम्हारा?
कालू कौवा, कालू है जी मेरा नाम।
तो फिर चिड़िया और कौवे सुनो, मैं चाहता हूँ कि मैं अपने बाद किसी ऐसे पक्षी को राजा बनाऊं जो ईमानदार हो और मेरे इस जंगल में न्याय करे।
तोते राजा जी, अगर आप मुझे इस जंगल की रानी बनाओगे तो मैं आपके बाद इस जंगल का आपकी तरह ही ख्याल रखूंगी।
ओ राजा जी, मैं बड़ा भी हूँ और शक्तिशाली भी, और ये चिड़िया कमजोर है। आप मुझे ही राजा बना दें, मैं और मेरी पत्नी सब संभाल लेंगे और किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होगी।
आप दोनों ऐसा करें, तीन दिन मेरे शाही मेहमान बने और मेरे घर के पीछे जो दो आमों के पेड़ हैं उनमें से एक एक ले लें, खाएं पिएं और मजा करें। तीन दिन तक मुझे सोचने का मौका दें।
और फिर ऐसे गोरी कौवी, कालू कौवा और चिड़िया शाही मेहमान बन जाते हैं। इस पेड़ पर तो बहुत सारे आम हैं। ये आम मेरे लिए तो ज्यादा हैं। चलो मैं इन आमों में से कुछ आम गरीब पक्षियों को दे दूंगी। ऐसी चिड़िया उस पेड़ से अपनी जरूरत के अनुसार खुद भी आम खाती है और दूसरे गरीब पक्षियों को भी दे देती है।
कालू जी, अभी तो शाही मेहमान बने हैं तो इतने स्वादिष्ट फल मिल रहे हैं, जब राजा बनेंगे तो फिर कैसा मजा होगा। चलो चलो आम खाओ और जी भर के खाओ, मुफ्त का माल है, पहली बार मिला है। मेरा तो सूखा दाना खा खा कर बुरा हाल हो गया था।
ऐसे गोरी और कालू दिन रात आम खाते हैं और सोते रहते हैं।
मैं भूखा हूँ कौवे, मैं कबूतर वजीर के पास गया था, उसने कहा कि आपसे एक आम ले लूं।
सारी नींद खराब कर दी तुमने मेरी, चल भाग यहाँ से। ये आम का पेड़ राजा जी ने हमें दिया है क्योंकि हम राजा जी के शाही मेहमान हैं। फिर वह पक्षी निराश होकर चिड़िया के पास जाता है और चिड़िया उसे एक आम दे देती है और वो खुशी-खुशी वहां से चला जाता है। ऐसे ही तीन दिन गुजर जाते हैं। तोता राजा चिड़िया और कौवे को बुलाता है और पूछता है,
कौवे, पहले आप बताओ कि आम मीठे थे या खट्टे?
मीठे राजा जी, मीठे। ऐसे स्वादिष्ट आम तो मैंने पहली बार खाए थे।
खुद ही खाए सारे आम या किसी और को भी दिए?
नहीं नहीं राजा जी, आपने हमें खाने को दिए थे, हम किसी और को क्यों देते?
क्या पेड़ खाली हो गया?
जी जी राजा जी, पेड़ खाली हो गया।
नहीं राजा जी, अभी एक आम बचा है, वो हम शाम को खा लेंगे।
चिड़िया, अब आप जवाब दें। चिड़िया बताओ, आम मीठे थे?
जी जी राजा जी, आम बहुत मीठे थे।
खुद ही खाए आम या किसी और को भी दिए?
राजा जी, मुझे माफ करना, मैंने आपकी इजाज़त के बिना ही भूखे पक्षियों को कुछ आम दे दिए थे।
क्या पेड़ खाली हो गया?
नहीं नहीं राजा जी, अभी तो ढेर सारे आम हैं पेड़ पर। राजा जी, मुफ्त का माल समझकर बांट रही है चिड़िया, जैसे पेड़ इसके बाप ने लगाया हो।
हमें तो राजा आपने खाने का कहा था, इसलिए हमने आपका आदेश अच्छे से माना और किसी दूसरे पक्षी को आम की गुठली भी नहीं दी।
सब ठीक, अभी तीन दिन और तुम दोनों मेरे शाही मेहमान बनो।
जरूर जरूर, बताएं बताएं राजा जी, इस बार हमें क्या मिलने वाला है?
ढेर सारी दौलत मिलेगी आपको इस बार, जितना जी चाहे खर्च करना, और तीन दिन तक मुझे सोचने का समय दो।
परंतु राजा जी, मैं अपने घर से बहुत उदास हूँ। अगर आप कहें तो मैं एक बार अपने घर को देख आऊं।
बड़ा घर है तुम्हारा?
नहीं राजा जी, मेरा तो छोटा सा आशियाना है। मैं बहुत खुश-खुश रहती हूँ अपने घर में।
गरीब है राजा जी ये चिड़िया, हमारा घर इससे कहीं बड़ा है।
अब तुम जाओ।
कालू जी, इस घर में तो बहुत सारा माल है, क्या पता हम राजा बने या ना बने। क्यों ना तीन दिन में हम ये सारा माल चोरी छुपे अपने घर ले जाएं।
गोरी, यही तो मैं सोच रहा था। राजा जी ने ये हमें खर्च करने के लिए ही तो दिया है। खर्च करने से ये सारा रुपया खत्म नहीं होगा। हम इसे रात को अपने घर ही ले जाएंगे।
और फिर जैसे ही रात होती है, गोरी और कालू शाही महल से रुपया चोरी करके अपने घर ले जाते हैं। राजा जी ने तो बहुत सारा रुपया हमें दे दिया है। मैं इस रुपए से क्या करूं? क्या करूं मैं इस रुपए से? चलो मैं बाजार जाती हूँ और तीन दिन का राशन ले आती हूँ और फिर मुझे बार-बार बाजार नहीं जाना पड़ेगा। ऐसा सोचते हुए चिड़िया बाजार जाती है। उसे रास्ते में फिर से एक पक्षी मिल जाता है।
मैं बीमार हूँ, मुझे कुछ पैसे दें कि मैं दवा ले लूं।
चिड़िया वो पैसे जो वो राशन लेने के लिए लाई थी उसे दे देती है और फिर से खाली ही शाही महल में पहुंच जाती है। कौवी और कौवा सारा पैसा अपने घर ले जाते हैं और सारा पैसा ख़त्म कर देते हैं। ऐसे ही तीन दिन पूरे हो जाते हैं। राजा उन्हें फिर से बुलाता है।
कौवे, पहले तुम बताओ, क्या पैसे कम तो ना थे? कोई दिक्कत तो नहीं हुई?
ना राजा जी ना, बहुत माल था, हमने जी भर के खर्च किया। बहुत अच्छे दिन गुजरे शाही मेहमान खाने में हमारे।
पैसा खुद ही खर्च किया या फिर किसी को दिया भी?
आपने हमें खर्च करने का कहा था, हम कोई पागल थे जो किसी को देते।
चिड़िया, अब आप बताओ, क्या पैसा कम तो ना था?
राजा जी, बहुत ज्यादा पैसा था, मैंने तो इतना पैसा पहले कभी देखा भी नहीं।
पैसा खुद ही खर्च किया या फिर किसी और पक्षी को भी दिया?
राजा जी, एक दिन मैं राशन लेने जा रही थी, रास्ते में एक बीमार पक्षी मिल गया था। मैंने राशन नहीं लिया और वो पैसे उसे दे दिए।
राजा जी फिर से मुफ्त का माल समझकर बांट रही थी।
और जो पैसे तुम अपने घर ले गए थे वो सारे के सारे मैं ले आया हूँ। ये ले राजा जी।
कौवो, तुम खुद गर्ज हो, लालची हो, भूखे हो और तुम कभी भी मेरे इस राज्य की रक्षा नहीं कर सकते।
और फिर उस सब परीक्षण के बाद तोता राजा रानो चिड़िया को अपने जंगल की रानी बना देता है और कौवे शर्मिंदा होकर वहां से चले जाते हैं। गोरी बहन, क्या बात है, आपको पहले कभी इतना दुखी नहीं देखा, सब ठीक तो है?
चिड़िया बहन, क्या बताऊं, मेरा बेटा जग्गू जवान हो गया है, उसकी शादी करना है मुझे। कोई अच्छी सी और सुंदर सी कौवी ढूंढ रही हूँ, मिल नहीं रही, बस इसीलिए परेशान थी।
गोरी बहन, मेरी बहन वाले जंगल में एक कव्वी रहती है, चुन्नी है नाम उसका। वो बहुत अच्छी कव्वी है, अकेले ही रहती है।
अकेले? क्या माता पिता नहीं हैं उसके?
नहीं, उसके माता पिता तो बहुत देर पहले मर गए थे। अगर आप कहो तो मैं चलती हूँ आपके साथ, हम उस कव्वी से बात कर लेते हैं।
तो फिर बात क्या करनी, हम अपने जग्गू बेटे को साथ ही ले जाएंगे और अगर मुझे वो कव्वी पसंद आ गई तो बिहा कर साथ ही ले आएंगे।
गोरी बहन, अब तो शाम होने वाली है, हम कल सुबह जाएंगे।
तो फिर कल कितने बजे मैं जग्गू को साथ लेकर आ जाऊं तुम्हारी तरफ?
जब आपका मन चाहे, मैं सुबह घर पर ही होंगी। अब चलो गोरी बहन, शाम होने ही वाली है।
फिर गोरी कव्वी और चिड़िया अपने अपने घर की तरफ चल देती हैं। जंगल में रात हो जाती है। सब पक्षी अपने अपने घरों में सो रहे थे। कालू जी, आज मुझे रानो चिड़िया मिली थी। वो बता रही थी कि उसके बहन वाले जंगल में कोई कव्वी रहती है। मैं कल जा रही हूँ चिड़िया के साथ उसे देखने।
क्यों, क्या देखना है तुमने उस कव्वी का?
अपने जग्गू के लिए, अपने जग्गू के लिए पत्नी ढूंढ रही हूँ मैं। तुम्हें चिंता है नहीं, मैं तो दिन रात अपने जग्गू की शादी के सपने देख रही हूँ।
कोई दहेज भी देंगे जग्गू के ससुराल वाले?
दहेज तो नहीं मिलेगा, ससुराल में कौन है? वो कव्वी तो अकेले ही रहती है, गरीब सी है, माता पिता मरे हुए हैं।
माँ, फिर मैं नहीं शादी करूंगा ऐसी गरीब कव्वी से, मैं तो कोई अमीर सी कव्वी देखकर उससे शादी करूंगा।
जग्गू बेटा, ऐसे गरीब पक्षी सेवा बहुत अच्छे से करते हैं, दो चार दिन सेवा तो करेगी हमारी, फिर अगर तुम्हें पसंद ना आई तो कोई और ढूंढ लेंगे।
फिर ठीक है मम्मा।
वो ऐसे बातें करते करते सो जाते हैं। अगले रोज जैसे ही सूरज अपनी रोशनी बखेरता है, गोरी कव्वी अपने बेटे जग्गू को साथ लेकर चिड़िया की तरफ जाती है। चलें गोरी बहन।
मैं जग्गू को भी साथ ही ले आई हूँ, मैं तो तैयार हूँ, बस तुम्हारी ही देर है।
मैं भी तैयार ही बैठी थी।
फिर वो सब दूसरे जंगल चल देते हैं। गोरी कव्वी तो बहुत खुश थी, उस कारण नहीं कि वो अपने बेटे की शादी करने जा रही थी, बल्कि इसलिए कि वो अपनी सेवा के लिए एक कव्वी लेने जा रही थी। वो दूसरे जंगल पहुंच जाते हैं। नमस्ते चिड़िया आंटी।
नमस्ते चुन्नी बेटी। चुन्नी कव्वी बेटी, ये गोरी कव्वी है और ये इसका बेटा जग्गू है। गोरी बहन अपने बेटे की शादी करना चाहती थी, मुझसे बात की तो मेरे विचार में आप आ गई। क्या आप शादी करोगी इस कव्वे से?
वो कव्वी शर्मा जाती है। आंटी, मेरा तो और कोई भी नहीं है इस जंगल में, जो आपको अच्छा लगे।
गोरी बहन, आप भी चुन्नी को अच्छे से देख लें, बाद में फिर ना लड़ती फिरना, दहेज वगैरह कुछ नहीं मिलेगा, दो पंखों में दुल्हन ही लेकर जाना होगी।
चुन्नी कव्वी बेटी, क्या क्या काम आते हैं आपको?
आंटी, मुझे सब काम आते हैं। मैं भोजन की खोज कर सकती हूँ, मैं घोंसले की मरम्मत कर सकती हूँ और मैंने तो नया पक्का लकड़ियों वाला घर बनाना भी सीख रखा है।
चलो माँ, घर तो नया बनवाएँगे इस कौवी से।
चुप कर जाओ, मुझे स्वीकार है चिड़िया। तो फिर चुन्नी चलो, हम तुम्हें बिहाने आए हैं, आप हमारे साथ ही चलो। आंटी, आप पहले बैठे तो मैं आपके लिए कुछ फल वगैरह ढूंढ कर लाती हूँ।
अब अपने ससुराल जाकर ही फल ढूंढ ढूंढ कर लाना। चलो, शाम से पहले पहले हमें लौट कर भी जाना है।
ऐसे गोरी कव्वी अपने बेटे जग्गू कौवे के लिए उस चुन्नी कव्वी को बिहा कर ले जाती है। गोरी बहन, अब मैं चलती हूँ, मुझे भोजन की खोज को भी निकलना है और शाम भी होने ही वाली है। फिर रानो चिड़िया अपने घर चली जाती है।
तो पास पास के सभी जंगलों में ये कौवी मिली तुम्हें अपने बेटे की शादी करने के लिए।
इसे नया घर भी बनाना आता है और भोजन की खोज भी।
तो फिर जाओ बहू, आज देखते हैं क्या लाती है हमारी बहू अपने ससुर जी के लिए खाने को
और सास जी के लिए भी।
तो क्या पति जी भूखे रहेंगे?
परंतु जग्गू कौवे जी, मुझे तो इस जंगल की अच्छे से जानकारी नहीं है। एक दो दिन में मैं सब सीख जाऊंगी, फिर ही मैं जाऊंगी भोजन की खोज में।
जब घर से बाहर निकलोगी तो सब सीख जाओगी। हम सब भूखे हैं, जाओ और भोजन ढूंढ कर लाओ।
फिर वो कौवी वहां से चली जाती है। उसे तो किसी दिशा का भी नहीं पता था। वो उड़ती उड़ती नदी की दिशा में निकल जाती है और वहां जाकर बैठ जाती है।
अब मैं उन सब के लिए भोजन कहाँ से लेकर जाऊं? मुझे क्या पता अभी इस नए जंगल में भोजन कहाँ से मिलेगा।
वो ऐसे बैठी हुई थी कि उसकी नज़र नदी के पानी पर जाती है। वहाँ कुछ आम नदी के पानी में बहते हुए आ रहे थे। वो बहुत खुश होती है। चुन्नी कौवी वो आम नदी से निकाल लेती है और तुरंत वो आम लेकर वापस लौटती है।
अरे जग्गू, तुम्हारी पत्नी तो कितने स्वादिष्ट और रसीले रसीले आम ढूंढ लाई है। परंतु माँ, हमें तो कभी आम मिले नहीं इस जंगल से।
आप आम खाएं, पेड़ गिनने से आपको क्या काम। शाम हो जाती है और फिर रात, वो सब सो जाते हैं।
चिड़िया, आपको तो अच्छे से पता है गोरी और कालू कौवे का, फिर क्यों उस छोटी कौवे की जिंदगी बर्बाद की आपने?
कबूतर भैया, मुझे पता तो है कि गोरी और कालू उसे बहुत तंग करेंगे, परंतु आप देख लेना, वो कौवी अपने प्यार और बुद्धि से सब संभाल लेगी।
भला ऐसे पक्षियों के साथ कौन रह सकता है?
कबूतर भैया, आप कबूतर हो, कबूतरी नहीं हो। आपको नहीं पता, एक लड़की पक्षी होकर अपनी जिंदगी गुजारने के लिए सब बर्दाश्त करना पड़ता है। ऐसे ही मुझे पूरा विश्वास है वो कौवी सब करेगी, परंतु अपना घर नहीं छोड़ेगी।
तो फिर देखते हैं, मुझे तो ऐसा नहीं लगता।
तुम बता रही थी कि लकड़ियों का घर बनाना आता है तुम्हें। हम भी कब से इस तिनकों के घोंसले में जी रहे हैं। अगर तुम्हें लकड़ियों का घर बनाना आता है तो बनाओ एक सुंदर सा घर, हम भी तो देखें तुम कैसा घर बनाती हो। जी माँ जी, मैं पहले सबके लिए भोजन ले आऊं और फिर शुरू करती हूँ, परंतु माँ मुझे आपकी मदद की जरूरत होगी लकड़ियाँ लाने में।
मेरी माँ ने कभी काम नहीं किया।
तो फिर आप चले जाना मेरे साथ, लकड़ियाँ ही तो लानी है। मेरे बेटे ने भी कभी काम नहीं किया। पिताजी, आपने भी काम नहीं किया होगा कभी। मैं सब कर लूंगी, मैं अकेले ही लकड़ियाँ ले आऊंगी। फिर वो कव्वी वहां से चली जाती है। बहुत अजीब सी कव्वी है, लड़ाई का तो मौका बनने ही नहीं देती, जो भी कहते हैं सब कर लेती है।
माँ, मुझे तो ये एक अच्छी और सच्ची कव्वी लगती है। अगर ये दहेज नहीं लाई तो क्या हुआ, बुद्धिमत्ता तो है इसके पास।
फिर वो कव्वी पहले भोजन लेकर आती है, वो भोजन सबको देकर फिर से चली जाती है और फिर घर बनाने का सामान इकट्ठा करती है। वो सूखा घास लाती है, कुछ लकड़ियाँ लाती है और फिर कुछ तिनके। ऐसे ही शाम भी हो जाती है और वो कव्वी एक सुंदर सा घर बना लेती है। रानो चिड़िया भी उड़ती उड़ती वहाँ आ जाती है। चुन्नी बेटी, कैसे लगे आपको अपने ससुराल वाले? सब ठीक है? आंटी, सब ठीक है। माँ जी मेरा बहुत ध्यान रखती हैं, मुझे अच्छे अच्छे भोजन देती हैं और पति जी तो मुझे बहुत खुश रखते हैं। गोरी कव्वी बैठी ये सब सुन रही थी और फिर गोरी कव्वी रोने लग जाती है।
चिड़िया, आपने तो मुझे बहू नहीं कोई देवी ढूंढ कर ला दी है। आज मैं मान गई कि सास कैसी भी हो, बहू अपने प्यार और बुद्धिमत्ता से सबके दिल जीत सकती है। चुन्नी मेरी बेटी, आप बहुत अच्छी हो। कल से हम सब मिलकर भोजन लेने जाएंगे और सब काम मिलकर करेंगे।
मेरी माँ नहीं थी, मुझे माँ मिल गई और मुझे क्या चाहिए इस जीवन में। फिर वो सब बहुत प्यार से खुशी-खुशी अपनी जिंदगी।